तो अभी का ये ट्रेंड बन चुका है और भी जब से twitter ने अभी एलन मस्क को welcome किया है, सामने लाया है, तो इतना ज़्यादा अभी ऐसा हो चुका है कि सब उसके ही पीछे पड़े हुए हैं। ठीक है, सब कंपनी निकालने में बिजी है, निकालो जि, जितना जल्दी हो सके सबको निकालो। तो अभी क्या ये फंडा क्या चल रहा है, क्या अभी सिचुएशन है, क्या हो रहा है भाई? देखिए, जो बात ऐसा है कि मेन फैक्ट आपको समझना होगा कि यहाँ पे क्यों इतना ज़्यादा LAYOFF हो रहा है, इतने बड़े बड़े कंपनीज क्यों इतना LAYOFF कर रहे हैं, क्या कुछ हो रहा है, और सब कुछ को समेट के एवरीथिंग को गैदर करके हर एक इन्फॉर्मेशन को लेके आज Valiant Vampy आपके सामने ये प्रश्नों का उत्तर एकदम इजी में रखने के लिए आया है। तो एक बंदा है जो कि इंडिया में आता है हैदराबाद से, वो कहता है कि भाई लोग मुझे दो दिन के बाद ही निकाल दिया है मेटा से। तो ये वो दो दिन का उनका ज्वाइनिंग था, उसके बाद वो निकाल दिया। जो twitter के इंडियन ओरिजिन का जो सीईओ था पराग अग्रवाल, उनको एलन मस्क अपने ऑफिस में घुसते ही, twitter को खरीदते ही उनको निकाल दिए, एक झटका में एक किक मार के निकाल। Mark Zuckerberg CEO of FB, वो यहाँ पे मान रहे हैं कि 11,000 एम्प्लॉइज को एक साथ वो निकालेंगे। जो जो लॉस स्ट्रिकन अमेजन है, मतलब लॉस में जूझ रहे हैं, वो भी अपना दस हज़ार एम्प्लॉइज यहाँ पे निकाल रहे हैं। बाइजू ने अपना एम्बेसडर लियोनेल मेसी जो एक बड़े फेमस फुटबॉलर है, उनको यहाँ पे रखते हुए भी वो LAYOFF किए थे 2500 एम्प्लॉइज को, और बहुत बड़ा बैकलैश उनको मिला है इसके तरफ से। तो इतने बड़े बड़े टेक जाइंट्स, इतने बड़े बड़े कंपनीज क्या कर रहे हैं, क्यों यहाँ पे निकालने के कोशिश में लगे हैं? हर एक प्रश्नों का उत्तर आपको सिंपल में देने से पहले आपको मैं एक चीज बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल, मेटा ने अपना थर्टी परसेंट जो LAYOFF है वो कहाँ से शुरू किया है आपको पता है। लिफ्ट बोल के जो हमारे यहाँ पे उबर ओला जैसे कंपनी है, वो यहाँ पे 700 एम्प्लॉयज़ को निकाले थे। स्नैपचैट जो हर हर एक इंसान यूज़ करते हैं स्पेसिफिकली वेस्टर्न में, वो यहाँ पे थाउजेंड एम्प्लॉयज़ को यहाँ पे सैक किए थे। सबसे बड़ी बात है यहाँ पे 30 परसेंट ऑफ एम्प्लॉयज़ को twitter ने एक ही बार में स्नैप कर दी। इसमें क्या हुआ था मैं आपको अभी समझाता हूँ। जो मेन पार्ट है वो ये है, क्या हुआ जब 2022 में पैंडेमिक आया था उस वक्त और उसके बाद शॉर्टली आफ्टर that बहुत ज़्यादा हाई प्रॉफिट हो गया था, मतलब कंपनीज को बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मिलने लग गया था, तो वो हवा में उड़ने लगे थे। उसके लिए बहुत सारे एम्प्लॉयज़ को भी लेने लगे थे, हायर करने लगे थे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, आफ्टर the pandemic एक झटका उनको मिला। इकोनॉमिक के यहाँ डाउनफॉल होने के कारण से बहुत ज़्यादा हाई इन्फ्लेशन रेट हुआ, हाई इंटरेस्ट रेट भी हुआ, सप्लाई चेन में भी बहुत ज़्यादा कमती हो गया, उसका भी कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तो उनको ज़ोर ज़बरदस्ती क्या करना पड़ा कि एम्प्लॉयज़ को निकालना पड़ा। उनको ये सोचने में मजबूर वो करने करना हुआ, दे यहाँ पे रीथिंक करना हुआ कि हम लोग को एम्प्लॉयज़ निकालने पड़ेंगे ताकि इन जो लॉस हो रहा है, इतना ज़्यादा हम हवा में उड़ रहे थे, अभी जो लॉस हो रहा है उनको थोड़ा सा यहाँ पे ठीक ठाक किया जाए, बैलेंस किया जाए। Layoffs dot F F Y I layoffs dot F Y I यहाँ, और तो वो layoff चेकिंग करते हैं तो वो मान रहे हैं कि यहाँ पे पूरा स्टैटिस्टिकल डेटा में दिखा रहे हैं कि one lakh twenty thousand layoffs हुआ है इस ये ईयर, प्रेजेंट ईयर 2022 को अब तक। तो आपको दिखाई दे रहा है कि layoffs का ये ज़माना है, बहुत ज़्यादा layoff हो रहा है हर तरह से। बड़े-बड़े कंपनीज, बड़े-बड़े यहाँ पे टेक जाइंट्स यहाँ पे एक ही बार में ऐसे layoff कर रहे हैं। क्या ये फैशन है? क्या उनको अच्छा लग रहा है? क्या उनको करना पसंद है? ये हमको प-, पता नहीं है। हर एक कंपनी का दूसरा दूसरा स्ट्रैटेजी है। अगर एक कंपनी दूसरे कंपनी को देख के ये काम कर रहे हैं तो वो उनका ही फंडा है, वो उनको ही करने दीजिए। आप यहाँ पे घुस के, आप अंदर घुस के आपको कोई फ़ायदा नहीं है। आपको क्या करना है अभी मैं समझाता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल, एक Valiant Vampy के हिसाब से आपको, सॉरी फॉर द नॉइस, तो आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको देखना होगा कि कौन सा मेरे लिए ठीक है, कौन सा सिक्योर है और कैसे मुझे आगे बढ़ना चाहिए। आप ऐसा कंपनी चूज़ करो, ऐसा कोई चूज़ करो जो कि इतने बड़े ना हो, ठीक है। सिर्फ सैलरी के पीछे मत भागो, सिर्फ पोजीशन के पीछे मत भागो। अगर आप एक जॉब ओरिएंटेड पर्सन हो, जॉब करना चाहते हो तो ऐसे ही कंपनी में करो जो कि आ, अपना प्रॉफिट को ठीक ठाक रखता है, अपना एक स्टैंडर्ड है, सिक्योर है, उसके साथ इतना बड़ा बड़ा कंपनीज नहीं है। क्योंकि आफ्टर ऑल हमारा जीवन बहुत ही छोटा है भाई लोग। इस छोटे से जीवन में आराम से सिक्योर रहना और जितना हो सके, मुझे पता है कि प्राइवेट जॉब्स में बहुत ज़्यादा मगजमारी रहता है, लेकिन इस मगजमारी को, इन टेंशन, डिप्रेशन जो भी आप कहते हो, उससे थोड़ा सा बच के अगर हम रह सके तो उसमें हमारा ही भलाई है। तो ऐसे कंपनीज ज्वाइन करो, ऐसे कंपनीज में लो जो ठीक है, चलो उसको छोड़ने में भी मुझे, हम लोग को इतना ज़्यादा ख़राब नहीं लगेगा, झटका नहीं लगेगा और हम लोग उसे ज्वाइन कर सकेंगे। उसके साथ एक बोनस पॉइंट है कि भाई अपने पैरों में खड़ा हो, एक चाय वाला बन जाओ, एक आ, पान दुकान खोल दो, जो भी करो अपने दम पे करो, ये जॉब के चक्कर में मत रहो। तो मैं ये खुल के कहता हूँ, job is the worst scenario अभी इस इंडिया में जो हो रहा है।
मेरा सेटअप में कुछ प्रॉब्लम हो गया था ऑडियो में, तो मैं यही कहना चाह रहा था कि एक लाख, दो लाख, आपको सेवेंटी थाउजेंड, एट्टी थाउजेंड जो भी आपको पसंद है उसके हिसाब से आप जो भी जॉब आपको मिलता है उसके चक्कर में मत रहो भाई लोग, अपने पैरों में खड़ा हो, थोड़ा सा प्रैक्टिकल बनो, लॉजिकल बनो कि इस सिनेरियो में क्या चल रहा है, क्या आपको जॉब हेल्प करेगा, क्या आपके फैमिली में चलाने के लिए हेल्प करेगा, क्या आपका हेल्थ भी ठीक रहेगा, इन सब में थोड़ा सा ध्यान दो, ठीक है। क्योंकि बाद में जितना आपका पैसा खर्च होगा, मान लीजिए आपको हेल्थ इश्यूज आता है जो आना नहीं चाहिए, लेकिन अगर इश्यूज आता भी है तो मान लीजिए एक बेड का खर्चा एक रात के लिए आपको पता ही है कितना पड़ता है। तो इन सबको देखते हुए, आपके फैमिली के सिक्योरिटी को देखते हुए ज़्यादा हवा में उड़ने की कोशिश मत करो, क्योंकि वो दिन गए। टू थाउजेंड फाइव सिक्स तब तक वो ठीक था, लेकिन उसके बाद जो सिचुएशन हो रहा है, डॉलर के वैल्यू जितना बढ़ रहा है हमारे इंडियन रूपी के हिसाब से, तो वो सबको देख के थोड़ा समझ जाओ कि कुछ अलग उपाय खोजो, कुछ अपना उपाय खोजो जिसमें पैसा भी इनकम हो, सोर्सेज आपको पता है, उन सब में इन्वेस्ट करो और एक समझदार नागरिक बनो, समझदार एक इंसान बनो। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो Valiant Vampy को सब्सक्राइब कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, <laughs> बेल आइकन का दबाना मत भूलिए दोस्तों। Thank you video में बने रहने के लिए।